सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक ही हफ़्ते में तीन पुल गिर गई, कौन जिम्मेवार?
देखिए, <clears throat> अभी क्या है, लगातार पुल गिर रहा है। अभी तीसरा चौथा पुल गिर गया है, लेकिन गिरने के बाद कमेटी गठन होता है और कमेटी गठन होने के बाद वो मामला फिर से शांत हो जाता है। दो चार लोगों को सस्पेंड किया जाता है। ये फॉर्मूला चला रखा है इन लोगों ने, घोटाले करने का एक नया तरीका ढूंढ लिया है इन्होंने। जनता का पैसा पानी में बहा दो, पानी बहाने के बाद उसका कोई वैल्यू ही नहीं रह गया, जनता पूछने भी नहीं आती है और सरकार जो है वो कमेटी गठन करके शांति से मौन धारण कर लेती है। इसमें जो दोषी हैं, इसके लिए सबसे ज़्यादा दोषी कौन है? सरकार है, जिसने अभी तक लाइसेंस रद्द नहीं किया। कंपनियों का नाम लेना उचित नहीं है। एक एक कंपनी का तीन तीन पुल गिरता है और अब उसके बावजूद भी वो कंपनी जो है लगातार चल रही है। क्यों? कहीं ना कहीं शॉर्टकट है।
लेकिन क्या क्या सिर्फ़ उस पर कार्रवाई कर देने से और सस्पेंड कर देने से क्या ये क्या लगता है जनता को न्याय मिल गया?
नहीं, इसमें सस्पेंड और कार्रवाई नहीं करनी चाहिए। जिसका पुल गिरा है, जिस कंपनी से के बनाने से पुल गिरा है, उसे पूरी रिकवरी लेनी चाहिए। इससे क्या होगा कि अगली कंपनियों को सबक मिलेगा और आगे से वो अच्छे से काम भी करेंगे। एक मामला सामने आया था, अभी शिक्षा विभाग का सामने आया है। उसमें क्या है, ठेकेदार लोगों ने क्या किया है, एक एक जो बोरिंग होता है, हर स्कूल में दिया गया है बोरिंग के लिए पैसा, चार चार लाख रुपया इशू किया गया है। डेढ़ लाख में बहुत अच्छा अच्छा बोरिंग बन जाता है, चार चार लाख इशू किया गया। वही फॉर्मूला यहाँ भी चल रहा है। अब
एक समय था कि जब तेजस्वी यादव उप मुख्यमंत्री थे उस समय भी पुल गिरा था तो भाजपा कह रहे थे कि देखिए इनके शासन में पुल गिर जाती है। अब बीजेपी शासन में है, अब तेजस्वी यादव भी यही बात कह रहे हैं।
देखिए, पुल गिरने का जो समस्या जो आ रहा है ना, ये पुल गिरने का समस्या किसी के सरकार में आने और जाने से नहीं होता। आप मुख्यमंत्री हैं, आप गृह मंत्री हैं, सारा कुछ आपके जिम्मे में है, आप पूरे तरह से बैठे हुए हैं, तो ये सारी गलती अभी देख रहे हैं जो क्राइम बढ़ रहे हैं, तो क्राइम बढ़ रहे हैं तो उसके लिए अब किसी पार्टी का दोष थोड़े देंगे कि हाँ उस पार्टी की वजह से बढ़ रहा है। नहीं, आप अगर गृह मंत्रालय लेके बैठे हैं तो आपकी वजह से हो रहा है। आपने एक्शन क्यों नहीं लिया? मुख्यमंत्री अगर एक्शन ले, डायरेक्टली कंपनी को बुलाए और बोले नहीं मैं ये भरपाई आपको करनी पड़ेगी, नहीं तो आपका पूरा हम कैंसिल करेंगे, आपका अकाउंट फ्रीज करेंगे, तो क्या ये नहीं संभव है? हो सकता है उनके मंत्रालय में किसी मंत्रालय से गड़बड़ हो रहा है, तो मुखिया तो वही है ना, मुखिया तो वही।
तो नहीं लगता है कि चुनाव में जो मुद्दा होता है भ्रष्टाचार का होता है, लगभग सारे चुनाव का यही हाल है, लेकिन इसके बावजूद भ्रष्टाचार का भी रुक नहीं रहा है।
देखिए, पार्टियों ने क्या बना रखा है, अभी माहौल बना रखा है। भारतीय जन जागरण पार्टी यूनाइटेड जो है, हम लोग उसी दिशा में काम कर रहे हैं। इन लोगों का जो फॉल्ट है, अभी कुछ दिन पहले आप देख रहे होंगे, आज से एक साल पहले का बात करें तो चिराग पासवान बिजली को लेकर शोर मचा रहे बिजली महँगी है, बिजली महँगी है, बिजली महँगी है। जैसे ही नीतीश कुमार के साथ आ गए तो सुबह शाम उनके चरण छूते हैं और बिजली का एक भी बात नहीं करते। तो क्या जनता का समस्या दूर हो गया? इनको समस्या से मतलब ही नहीं है। सीधा सा मतलब है बस सरकार में रहना है, मलाई खाना है, कोई समस्या से मतलब नहीं है। इन लोगों को फॉर्मूला बना रखा है इन लोगों ने। अभी इधर से सरकार टूटेगी, उधर सरकार जाके जुड़ जाएगी। मंत्रालय रहनी चाहिए, हमारे पार्टी का सब कुछ होना चाहिए, बस उसके बाद सब कुछ। अभी अब देखेंगे ना, नीतीश कुमार को लोग कहते थे कि अब मेंटल हो चुके हैं। कुछ दिन पहले तक आप लोग तो न्यूज़ वाले हैं ना, मेंटल हो चुके हैं। अभी नीतीश कुमार बहुत सही हो गए जब बारह सांसद उनके जीत गए थे। बीजेपी वाले ही कहते थे कि वो मेंटल हो चुके हैं, उनका अनाप शनाप बयान आ रहा है। और जैसे ही बारह सांसद उनके जीत गए तो उनका सारा मेंटलिटी जो था ठीक हो गया। ये फॉर्मूला है इन लोगों का। इन लोगों ने जनता को मूर्ख बनाने का साधन समझ रखा है। जनता इस बार जवाब देगी। 2025 में इनको अच्छे से जवाब मिलेगा। थोड़ा सा जवाब मिला भी है लोकसभा में इन लोगों को। अभी 400 पार का ख्वाब देखते देखते 241 पे आ गए, तो इस बार उनको अच्छे से जवाब मिलने वाला है।